नमस्कार दोस्तों, मैं V Chaturvedi Pathfinder education YouTube channel पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूं। मित्रों, आपसे निवेदन है कि यदि आप हमारे चैनल पर प्रथम बार हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे कि शिक्षा जगत संबंधित जो भी महत्वपूर्ण अपडेट है वो यथाशीघ्र आपको प्राप्त हो सके। जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, नई शिक्षक भर्ती की घोषणा को लेकर के डीएलएड, बीटीसी और टेट के जो पास अभ्यर्थी हैं वो अपनी मांग प्रदेश सरकार से रख रहे हैं। उसी को लेकर के आज समाचार पत्रों में यह सूचना प्रमुख रूप से छाई हुई है। नई शिक्षक भर्ती की घोषणा की मांग को लेकर के अभ्यर्थी डटे हुए हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के तुरंत बाद नई शिक्षक भर्ती की बात कही गई थी। उनहत्तर हज़ार अध्यापक भर्ती पूरी हो गई है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि नई शिक्षक भर्ती तत्काल निकाले ताकि जो अभ्यर्थी बेरोजगारी से जूझ रहे हैं उनको नए शिक्षक भर्ती में अवसर प्राप्त हो सके। अगली सूचना निकल के आ रही है, शीघ्र घोषित होगी सीबीएसई बोर्ड, जेईई, नीट आदि की परीक्षा की तारीखें। सत्रह को शिक्षकों के साथ निशंक की चर्चा के बाद घोषणा संभव है। परीक्षाओं को आगे बढ़ाने की छात्रों की मांग पर भी मंथन हो सकता है। सीबीएसई के दसवीं बारहवीं बोर्ड सहित जेईई नीट की जो तारीखों हैं उनको लेकर के अब ज़्यादा इंतज़ार करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। जल्द ही इनकी जो डेट है वो क्लियर कर दी जाएंगी। अगली सूचना निकल के आ रही है झारखंड लोक सेवा आयोग से। यहाँ से पीसीएस के जो भी पोस्ट आई हैं उनके लिए रजिस्ट्रेशन आज से स्टार्ट हो गया है। वेबसाइट आयोग की है P C S dot C G dot G O dot in पर आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की आखिरी जो तारीख है 12 जनवरी 2021 निर्धारित की गई है। नोटिफिकेशन के अनुसार परीक्षा की जो तारीख है 14 फरवरी 2021 है। प्री परीक्षा में क्वालिफाई करने वाले उम्मीदवारों को परीक्षा में शामिल होने का मौका मिलेगा। मुख्य परीक्षा 18, 19, 20 और 21 जून 2021 में आयोजित की जाएगी। तो जो भी अभ्यर्थी इसमें शामिल होना चाहते हैं, वो झारखंड पीसीएस का फॉर्म भरना चाहते हैं, वो जो है आयोग की वेबसाइट पर जाकर के झारखंड पीसीएस का फॉर्म भर दें। अगली सूचना निकल के आ रही है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से, पीसीएस 2021 में कोई बदलाव नहीं चाहते अभ्यर्थी। अभ्यर्थी पिछले दो तीन सालों से ये चीज़ देखते आ रहे हैं कि आयोग कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन में नया बदलाव कर दिया करता है, जिसको कि लेकर के अभ्यर्थी काफ़ी परेशान हैं। उनका कहना है कि जो नोटिफिकेशन में बदलाव किया जा रहा है उससे यह भी संभव है कि अगली जो भर्ती आने वाली है उसमें भी कोई ना कोई संशोधन कर दिया जाए। तो अभ्यर्थी कोई भी संशोधन नहीं चाहते हैं। इस कारणवश उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को पत्र लिख करके यह बात अवगत करानी चाहिए। अगली सूचना निकल के आ रही है, अभ्यर्थियों को देना होगा कोरोना न होने का घोषणा पत्र। आपको पता है रेलवे भर्ती परीक्षा की शुरुआत हो गई है और आज से परीक्षाएं शुरू हो रही हैं। तो उसी से संदर्भित करके यह सूचना निकल के आ रही है कि जो भी अभ्यर्थी परीक्षा देने जाएंगे उन अभ्यर्थियों को कोरोना न होने का घोषणा पत्र देना होगा। कोरोना काल में पहली बार आज से शुरू हो रही है रेलवे भर्ती परीक्षा।
तो इस तरह से रेलवे भर्ती परीक्षा जो शुरू हो रही है उसमें कोरोना नहीं है, इसको स्पष्ट प्रमाणित करना होगा उन अभ्यर्थियों को जिनकी की परीक्षाएँ रेलवे से संबंधित हैं या रेलवे की परीक्षा देने जा रहे हैं। आप सभी जानते हैं पंद्रह से अट्ठाईस तक के जो कार्यक्रम है रेलवे परीक्षा की, उसका रेलवे बोर्ड ने आयोजन प्रारंभ कर दिया है। आज से परीक्षा शुरू हो रही हैं। साथ ही साथ एडमिट कार्ड वगैरह भी दस दिन पहले ही अपलोड हो गए थे। अगली सूचना जो है वो निकल के आ रही है, इकतीस दिसंबर तक करा सकते हैं पंजीयन। यह स्कॉलरशिप फॉर्म से संबंधित है मित्रों। राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना के लाभार्थियों के लिए 2020-21 के लिए जो पंजीयन पंजीयन तिथि थी वह बढ़ा दी गई है, इकतीस दिसंबर तक कर दी गई है। तो जो भी अभ्यर्थी स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भर पाए हैं वह स्कॉलरशिप का फॉर्म इकतीस दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन करा के भर सकते हैं। और पहले जो यह तारीख थी आपको पता है पंद्रह दिसंबर यानी आज तक की ही थी, तो इसमें पंद्रह दिन का लगभग जो है पंद्रह से सोलह दिन बढ़ा दिया गया है। तो जो भी अभ्यर्थी फॉर्म ना भरे हैं वो फॉर्म भर दें और अब यह डेट जो है इकतीस दिसंबर तक कर दी गई है। तो यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है मित्रों, क्योंकि बहुत से ऐसे अभ्यर्थी थे जिन्होंने कि फॉर्म अभी तक नहीं भर आ, सका कुछ कारणवश, तो वो सभी जो अभ्यर्थी न भर सके हैं उनके लिए यह एक अवसर होगा और वह अपना जो है फॉर्म इस माध्यम से भर दें। अगली जो सूचना निकल के मित्रों आ रही है वह एल टी गेट परीक्षा से संबंधित है। एल टी गेट हिंदी सामाजिक विज्ञान की खाली पदों का रिपोर्ट मांगा गया है। प्रदेश के राजकीय माध्यमिक विद्यालयों के लिए सहायक अध्यापक भर्ती हिंदी और सामाजिक विज्ञान के चयन की प्रक्रिया उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से पूरी की जा चुकी है। आयोग की ओर से परिणाम जारी किए जाने के बाद अब चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों आदि का मिलान चल रहा है। अपर शिक्षा निदेशक ने सभी जिला विद्यालयों निरीक्षकों से खाली पदे पड़े पदों के सत्यापन कराने की बात भी कही है और जो खाली पद हैं उनके रिपोर्ट भी आयोग के द्वारा मांगी गई है। तो एक अच्छी खबर है नई वैकेंसी के लेकर के इससे सूचना आपको देखने को मिल सकती है। जो चयनित अभ्यर्थी हैं उनके प्रमाण पत्र को मिलान किया जा रहा है। पदों के मिलान के बीच ही अपर शिक्षा निदेशक डॉक्टर अंजना गोयल ने प्रदेश के सभी जिलों से विद्यालय निरीक्षकों को पत्र लेकर के राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में हिंदी व सामाजिक विज्ञान से खाली पदों के सत्यापन करके उसकी जानकारी सप्ताह भर के भीतर मांगा है। तो इस तरह से एक, एक महत्वपूर्ण अपडेट है कि जल्द ही नई शिक्षक भर्ती की जो तैयारी है वह आयोग कर रहा है। इस नाते जो बचे हुए पद हैं उनके बारे में सूचना मांगी जा रही है। तो अगली जो सूचना निकल रही है वो निकल के आ रही है दौलत राम कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय यानी डीयू से। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से कुछ पदों पर जो कि नॉन टीचिंग है उसमें जॉब आई हुई है, इसको आप देख लीजिए। लगभग 20 पद है। इसमें administrative officer, librarian, senior assistant आदि के जो है पोस्ट हैं। अंतिम अधिकतम जो एज है 27, 30 और 35 वर्ष पद के अनुसार क्रमवार निर्धारित की गई है। योग्यताएं भी आप देखेंगे तो दसवीं से लेकर के आगे एकेडमिक वगैरह सारी जो है दी गई है, डिप्लोमा वगैरह भी माना गया है। तो और इसमें जो विज्ञापन प्रकार फॉर्म जो है इसमें विज्ञापन की जो तारीख है उसे चौदह दिन तक किया जा सकता है। तो वर्गवार अलग अलग इसमें जो है शुल्क वगैरह भी आपको स्पष्ट दिखाया गया है, बताया गया है। अगली जो न्यूज़ है वह भी भर्ती से ही संबंधित है, जिसका कि डिटेल आप देख पा रहे होंगे। इसमें बीटेक वगैरह के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए यह जॉब निकली है, जिसमें है क्या विमानपत्तन प्राधिकरण में आवेदन का मौका। तो इसका भी डिटेल आपके पास है। लगभग तीन सौ अड़सठ पद इसमें निकले हैं। आयु सीमा भी दी गई है इसमें सत्ताईस, बत्तीस और तीस पद के अनुसार। अगली जो सूचना निकल के आ रही है मित्रों, वह निकल के आ रही है नए नोटिफिकेशन टीजीटी पीजी 2020 के लिए। आप देखेंगे उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड प्रयागराज टीजीटी पीजीटी के रिक्त पदों के लिए लगभग सोलह हज़ार पदों की जो आवेदन है वो दिसंबर माह के अंतिम हफ्ते में देने की बात कही जा रही है। चयन बोर्ड अभी टीजीटी पीजीटी जीव विज्ञान के रिक्त पदों का ऑनलाइन अधियाचन मंगा रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि आज लास्ट डेट थी उसकी। वही दूसरी ओर तदर्थ शिक्षकों के अतिरिक्त पैंतीस पैंतीस अंक भी देने की बात कर रहा है, जिससे कि जो शिक्षक भर्ती के दौरान कोई भी विवाद न खड़ा हो। चयन बोर्ड की जो तैयारी है टी पी टी दो हज़ार बीस को लेकर के वह लगभग कंप्लीट हो गई है। जो आवेदन की तिथि है, नोटिफिकेशन वगैरह है, वह लगभग दिसंबर के लास्ट सप्ताह में आने की पूर्ण उम्मीद है। टी जी दो हज़ार सोलह के हिंदी विषय का जो इंटरव्यू है वह भी खत्म हो गया है। सूचना सुनने के लिए मित्रों आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। ये कुछ महत्वपूर्ण अपडेट आप लोगों के लिए आज की थी। धन्यवाद।